तो दोस्तों फिर हम बात करने वाले पीवीआर आइनॉक्स लिमिटेड कंपनी के बारे में। पीवीआर आइनॉक्स के अंदर आज हमें यहाँ पर जो है वो ऑलमोस्ट सिक्स टू सेवन परसेंट के अराउंड की एक बहुत ही बड़ी गिरावट एंड उसी के साथ आज काउंटर के अंदर अगेन हमें यहाँ पर जो है वो अच्छी खासी सेलिंग चलती हुई देखने को मिल रही है। अब देखो दोस्तों, बात अगर हम करें पीवीआर आइनॉक्स की तो क्वार्टर टू के रिजल्ट्स के बाद ये स्टॉक के अंदर एक फ्लैट परफॉर्मेंस रहा, बट अल्टीमेटली यहाँ पर स्टॉक जो है वो अभी फ़िलहाल के लिए हमें कहीं ना कहीं एक बड़े कंसोलिडेशन फेज के अंदर चलता हुआ देखने को मिल रहा है, राइट। ये अगर आप यहाँ पर जो है वो इस स्टॉक को 2020 से भी नोट करोगे तो भी आपको आइडिया आ जाएगा कि 2020 के बाद रैली इसमें आई 2200 तक, लेकिन फिर स्टॉक जो है वो इसी बड़ी रेंज के अंदर यहाँ पर फंसा हुआ है। तो जैसे जैसे मार्केट रिएक्ट होगा वैसे वैसे यहाँ पर जो है वो पीवीआर आइनॉक्स का परफॉर्मेंस आएगा। That means कहीं ना कहीं स्टॉक के अंदर स्टिल थोड़ी सी स्ट्रेंथ हमें देखने को मिल रही है। अब सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस की बात करें तो यहाँ पर पीवीआर आइनॉक्स का जो मेजर सपोर्ट है वो आपको 1400 से लेकर 1420 के अराउंड देखने को मिलेगा, ठीक है। कहीं ना कहीं आज का डे लो, यहाँ से रिकवरी भी पॉसिबल है एंड यहाँ से फर्दर गिरावट भी पॉसिबल है। तो अगर 1420 50 को ब्रेक कर दिया और नीचे निकल गया तो अगेन आपको सेल ऑफ जो है वो 1350 1350 के नीचे निकल गया तो फर्दर फॉल आपको 1300 तक का भी देखने को मिलेगा।